आज का हमारा टॉपिक है Preparation of KMnO4। इस लेक्चर में हम देखेंगे कि KMnO4 कैसे कैसे हम प्रिपेयर कर सकते हैं। तो Preparation of KMnO4, तो जो Preparation of KMnO4 है, it is prepare from the pyrolusite ore. Pyrolusite ore होता है, फॉर्मूला होता है उसका MnO2। तो pyrolusite ore से हम KMnO4 को प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। और जो KMnO4 है, it is a purple colour crystal, ठीक है, पर्पल कलर का क्रिस्टल होता है, डार्क पर्पल होता है। आप इसको पानी में डिसॉल्व करोगे तो पर्पल कलर का एक ज़बरदस्त सॉल्यूशन बन जाता है, ठीक है। तो pyrolusite ore से हम कैसे प्रिपेयर करते हैं उसकी रिएक्शन देखते हैं हम। तो जो सबसे फर्स्ट स्टेप होता है, it is the conversion of pyrolusite to potassium mangnate. तो सबसे पहले स्टेप होता है जो pyrolusite ore है हमारे पास, उसको हम कन्वर्ट करते हैं पोटेशियम mangnate में। तो कैसे कन्वर्ट करते हैं चलिए देखते हैं। सो जो फर्स्ट स्टेप होता है that is the conversion of pyrolusite to KMnO4। तो pyrolusite को हम KMnO4 में कन्वर्ट करते हैं, तो कैसे करते हैं, तो उसमें हम जो फाइनली डिवाइडेड हमारे पास MnO2 होता है उसको हम KOH से रिएक्ट कराते हैं इन प्रेजेंस ऑफ एयर। तो एक ग्रीन कलर का कंपाउंड बन जाता है, ध्यान रखना है, जो कंपाउंड बनता है वो ग्रीन कलर का होता है, ठीक है, उसे कहते हैं हम पोटेशियम mangnate. तो ग्रीन कलर का पोटेशियम mangnate बन जाता है। देखो रिएक्शन क्या होती है, देखते हैं इसको। तो हमारे पास MnO2 था, इसको हमने ट्रीट किया KOH से इन प्रेजेंस ऑफ एयर, तो क्या बन जाएगा हमारे पास K2MnO4, that is potassium mangnate plus water remove हो जाएगा। बैलेंस कर लो इसे, यहाँ 2 लगा दो और यहाँ पर 4 लगा दो, ठीक है, इधर 2, ठीक है। So this is the pyrolusite. Pyrolusite से क्या बन रहा है, पोटेशियम mangnate बन रहा है। तो इसमें ध्यान रखने की बात क्या है कि जो pyrolusite होता है ये ब्राउन कलर का होता है, ठीक है, और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है जो पोटेशियम mangnate है, it is green in colour, ठीक है। तो डिफरेंस ध्यान रखना है ये कि जो सॉल्यूशन है वो ब्राउन से कहाँ हो जाता है, it converted to brown to green. तो ये डिफरेंस याद रखना है। जो फर्स्ट स्टेप होता है जहाँ पर हम pyrolusite को कन्वर्ट करते हैं पोटेशियम mangnate में, वहाँ पर जो कलर ऑफ द सॉल्यूशन है इट बिकम्स ग्रीन। तो this is the first step. Second step जो होता है, सेकंड स्टेप को हम रिएक्शन को दो तरीकों से कर सकते हैं, ठीक है। पहला स्टेप तो यही रहेगा, ठीक है, दिस इज द फर्स्ट स्टेप। तो फर्स्ट स्टेप तो कॉमन है। जो सेकंड स्टेप है, सेकंड स्टेप में मैं दो पार्ट फॉलो कर सकता हूँ, फर्स्ट पार्ट फॉलो कर सकता हूँ या सेकंड पार्ट फॉलो कर सकता हूँ। तो फर्स्ट पार्ट देखते हैं। तो पहला है बाय बबलिंग CO2। जो भी हमारे पास KMnO4, K2MnO4 आया था उसमें हम क्या करेंगे, CO2 को बबल करेंगे, और CO2 को बबल करने के बाद हमारे पास जो कंपाउंड है KMnO4 वो प्रिपेयर्ड हो जाएगा। KMnO4 को CO2 के साथ रिएक्शन कराएंगे, then it becomes KMnO4 MnO2 निकल जाएगा और K2CO3 बन जाएगा। बैलेंस कर लो इसे, यहाँ पर थ्री लगा दो और यहाँ पर टू लगा दो, ठीक है। तो इस तरह से ये पहला स्टेप होता है। फर्स्ट हमने ये वाला रिएक्शन कराया, सेकंड में क्या किया हमने, सेकंड में हमने जो भी बना था उसमें हमने CO2 को बबल किया। तो CO2 को बबल करने के बाद हमारे पास क्या बन गया, then we got potassium manganate. तो this is the first step, ठीक है। ये फर्स्ट टाइप का रिएक्शन हो गया जहाँ से हम KMnO4 को प्रिपेयर कर सकते हैं। दूसरे टाइप का जो मेथड है that is by electrolytic oxidation, that is by electrolytic oxidation, ठीक है। इलेक्ट्रोलिटिक ऑक्सीडेशन से करते हैं। पहला वाला क्या था, first is by the chemical reaction, ठीक है। तो CO2 से हमने रिएक्शन करा के और बना लिया उसको। सेकंड वाला करेंगे हम इलेक्ट्रोलिटिक ऑक्सीडेशन। तो इलेक्ट्रोलिटिक ऑक्सीडेशन कैसे करते हैं, जो हमारे पास KMnO4 था इसको हम एक्वा सॉल्यूशन में ऑक्सीडाइज करेंगे, then it becomes KMnO4, ठीक है। तो this is by the electrolytic oxidation, ठीक है। जो KMnO4 है इसको हमने ऑक्सीडाइज कर लिया, it get converted to KMnO4, ठीक है। देखो ऑक्सीडाइज कर लिया, यहाँ पर इसकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस सिक्स है और यहाँ पर कितनी हो जा रही है, प्लस सेवन हो जा रही है। तो सिंपल हम इसको ऑक्सीडाइज कर रहे हैं, ऑक्सीडाइज होकर जो पोटेशियम mangnate है it is converted to potassium permanganate, ठीक है। तो ये दो रिएक्शन होती हैं, ठीक है। एक बार देखो, तो सबसे फर्स्ट स्टेप क्या होता है हमारे पास, जो MnO2 है उसको मैं कन्वर्ट करता हूँ KMnO4 में। कैसे कन्वर्ट करते हैं, उसको हम KOH के साथ in presence of oxygen treat करते हैं। हमारे पास ग्रीन कलर का पोटेशियम mangnate बन जाता है। पोटेशियम mangnate से पोटेशियम permangnate बनाने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका क्या होता है, बाय केमिकल रिएक्शन, और दूसरा तरीका क्या होता है, बाय इलेक्ट्रोलिटिक ऑक्सीडेशन, ठीक है। तो केमिकल रिएक्शन में क्या करते हैं हम, जो हमारे पास पोटेशियम mangnate है उसको हम ट्रीट करते हैं CO2 के साथ और हमारे पास बन जाता है पोटेशियम permangnate. सेकंड वाला मेथड है दैट इज इलेक्ट्रोलिटिक ऑक्सीडेशन। तो इलेक्ट्रोलिटिक ऑक्सीडेशन में क्या करते हैं हम, जो पोटेशियम mangnate हमारे पास उसको हम इलेक्ट्रोलाइज करते हैं और वो हमारे पास कन्वर्ट हो जाता है पोटेशियम permangnate में। तो KMnO4 को बनाने के दो तरीके होते हैं, ठीक है। फर्स्ट स्टेप कॉमन है, ठीक है, और दूसरे स्टेप के लिए हम ये वाला मेथड यूज़ कर सकते हैं या ये वाला मेथड यूज़ कर सकते हैं, कोई सा भी मेथड यूज़ कर सकते हैं। तो this is the preparation KMnO4। Next देखते हैं हम structure of KMnO4 और साथ में जो KMnO4 है उसका भी स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो KMnO4 और K2MnO4, potassium manganate और पोटेशियम permangnate, दोनों का ही स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखो, तो जो पोटेशियम mangnate है इट इज़ टेट्राहेड्रल, टेट्राहेड्रल होता है, ठीक है। कैसा होता है देखो, बनाते हैं। देखो MnO4 माइनस है, पोटेशियम मैंने हटा दिया इसमें से, दिस इज मैग्नीज, यहाँ पर सिंगल ऑक्सीजन लगा लो एक माइनस, और यहाँ पर डबल ऑक्सीजन, तो दिस इज पोटेशियम permangnate, ठीक है। तो ये mangnate आयन का स्ट्रक्चर है, mangnate ion, ठीक है। अगर मैं potassium permangnate बनाऊं तो potassium permangnate भी कुछ इस तरह से ही बनेगा, बस यहाँ पर दो माइनस आ जाएंगे, एक माइनस यहाँ, एक माइनस यहाँ, ये ऑक्सीजन और यहाँ पर एक ऑक्सीजन, ठीक है। तो this is, this is permangnate and this is mangnate, ठीक है। तो this is potassium permangnate and this is potassium mangnate, ये दोनों के स्ट्रक्चर है। इस कैसा होता है इनका शेप, टेट्राहेड्रल होता है, ठीक है। इसके अलावा एक तो इसमें याद रखना है कि एंगल कितना होता है, हमें पता है टेट्राहेड्रल में एंगल कितना होता है, 109 डिग्री 28 मिनट का एंगल होता है, तो इसमें एंगल कितना होगा, 109 डिग्री 28 मिनट का होगा। इसके अलावा इनके कलर याद रखने हैं। जो potassium permangnate है इसका कलर क्या होता है, यस पर्पल, और जो पोटेशियम mangnate है इसका कलर क्या होता है, ग्रीन कलर का होता है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें ध्यान रखनी है, पर्पल और ग्रीन, ठीक है। अब देखो इसमें एक नेक्स्ट टॉपिक आता है ऑफ potassium permangnate. देखो कोई भी कंपाउंड जो है वो कलर क्यों होता है, because उसमें डी डी ट्रांजिशन हो रहा होता है, उसके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं जिसकी वजह से डी डी ट्रांजिशन हो रहा होता है और डी डी ट्रांजिशन की वजह से कलर आता है। मगर अगर हम KMnO4 को देखें तो देखो KMnO4 में एक स्पेशल केस है। तो KMnO4 में अगर आप देखोगे ऑक्सीडेशन नंबर जो मैंगनीज का है it is plus seven. This means देखो मैंगनीज का नंबर कितना होता है 25, और इसे 7 इलेक्ट्रॉन रिमूव कर रखे हैं, तो इसका मतलब इसका जो कन्फिग्रेशन है this is like this, 2 electron उसने एस में से छोड़ दिए और 5 इलेक्ट्रॉन उसने डी में से छोड़ दिए, तो ये इलेक्ट्रॉन क्या है उसके जा रखे हैं। तो फाइनली जो उसका ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस सेवन के साथ ये वाला कन्फिग्रेशन है। तो देखो इसमें तो डी में इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, तो डी में इलेक्ट्रॉन नहीं है तो इसका जो कलर है वो पर्पल कहाँ से आ जा रहा है। तो ये क्वेश्चन JEE में दो बार आ रखा है, तो इसको इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। तो इसमें होता क्या है कि ligand to metal charge transfer होता है और you can say electron transfer, ठीक है। तो लाइगेंड टू मेटल ट्रांसफर की वजह से जो KMnO4 का कलर है वो पर्पल होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है। The colour of the KMnO4 is purple due to ligand to metal transfer. जो ऑक्सीजन है वो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करता है मैग्नीज को, जिसकी वजह से जो कलर है मैग्नीज का वो आता है, ठीक है। तो एक colour of potassium permangnate important है बहुत ही। नेक्स्ट टॉपिक आता है ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ मैग्नीज। देखो मैग्नीज जो है, जो थ्री डी सीरीज़ है, थ्री डी सीरीज़ में से मैग्नीज अकेला ऐसा एलिमेंट है which show maximum number of oxidation state, ठीक है। Maximum number of oxidation state show करता है ये, मीन्स प्लस वन से लेकर और प्लस सेवन तक सारी ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है ये, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे कि कौन कौन से ऐसे मैग्नीज के कंपाउंड है जो क्या क्या ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं, ठीक है। तो first one is KMnO4, second is K2MnO4, third is K3MnO4, fourth one is M N O two, fifth one is M N two O three, six one is M N O and seventh one is M N two O. ठीक है, इनमें हम जो मैग्नीज है उसका ऑक्सीडेशन स्टेट देखते हैं। देखो सब में क्या करना है, मुझे मैग्नीज का ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना है। देखो ऑक्सीडेशन स्टेट तो निकालना आता ही होगा रेडॉक्स चैप्टर में, अगर आपको नहीं आता रेडॉक्स चैप्टर में एक बार देख लेना। देखो फिर भी मैं एक क्वेश्चन बता देता हूँ। देखो पोटेशियम का ऑक्सीडेशन नंबर वन होता है, मैग्नीज का मुझे निकालना है तो एक्स मान लिया उसको, ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर माइनस टू होता है, कितने ऑक्सीजन है फोर, टोटल मॉलिक्यूल पे चार्ज कितना है जीरो, तो यहाँ से एक्स कैलकुलेट करोगे तो ये प्लस सेवन आ जाएगा। तो यहाँ मैग्नीज पे कितना चार्ज है प्लस सेवन, तो प्लस सेवन की स्टेट में है। इसके लिए निकालोगे तो यहाँ प्लस सिक्स आएगा, इसके लिए निकालोगे तो यहाँ प्लस फाइव आएगा, इसके लिए निकालोगे प्लस फोर आएगा, इसके लिए निकालोगे प्लस थ्री आएगा, इसके लिए प्लस टू और इसके लिए प्लस वन। तो देखो मैग्नीज वन से लेकर सेवन तक सारी ऑक्सीडेशन स्टेट शो कर रहा है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि मैग्नीज जो है वो maximum number of oxidation state show करता है। ठीक है, प्लस सेवन से लेकर प्लस वन तक सारी ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है। तो this is about the oxidation state of manganese. Next topic देखेंगे हम रेजोनेंस इन KMnO4। तो potassium permangnate में रेजोनेंस कैसे काम करता है वो देखेंगे। ठीक है, देखो स्ट्रक्चर कैसा होता है इसका, कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होता है। देखो रेजोनेंस में हम करते क्या हैं कि जो नेगेटिव चार्ज है ये क्या करेगा, रोम करेगा सारे ऑक्सीजन पे। तो जो इसका नेक्स्ट स्ट्रक्चर बनते जाएंगे वो कैसे बनते जाएंगे, देखो मैग्नीज ये वाला डबल बॉन्ड यहाँ शिफ्ट करेगा तो कैसा बन जाएगा, ये डबल बॉन्ड यहाँ शिफ्ट कर गया, ये दो पहले जैसे ही रहे, और क्योंकि यहाँ से एक डबल बॉन्ड चला गया तो यहाँ माइनस आ जाएगा। फिर ये वाला डबल बॉन्ड यहाँ शिफ्ट करेगा तो नेक्स्ट कैसा बन जाएगा, ये वैसे का वैसा रहा, ये भी वैसे का वैसा रहा, ये वाला बॉन्ड यहाँ शिफ्ट किया तो यहाँ पर हमारे पास दो ऑक्सीजन, यहाँ पर सिंगल ऑक्सीजन दिस। नेक्स्ट क्या होगा, ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट करेगा तो जो नेक्स्ट स्ट्रक्चर है वो कैसा बन जाएगा, एम एन, ये वैसा का वैसा ही। अब देखो ये वाला बॉन्ड इधर शिफ्ट कर रहा है तो यहाँ पर क्या बचा, सिंगल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड और ये डबल बॉन्ड। ठीक है, तो ये हमारे पास वन टू थ्री और फोर। जो ऑक्सीजन का डबल बॉन्ड होता है और ऑक्सीजन का सिंगल बॉन्ड होता है उसकी जो बॉन्ड लेंथ होती है वो क्या होती है, डिफरेंट बॉन्ड लेंथ होती है। ठीक है, मीन्स ये वाला जो बॉन्ड है और ये वाला जो बॉन्ड है उनकी बॉन्ड लेंथ क्या होनी चाहिए, डिफरेंट होनी चाहिए। मगर ऐसा होता नहीं है, जितने भी एम एन और ऑक्सीजन के बॉन्ड हैं उन सबकी जो बॉन्ड लेंथ है वो क्या होती है, सबकी सब सेम होती है। और बॉन्ड लेंथ सेम क्यों होती है, उसका रीज़न क्या है, द रीज़न इज़ रेजोनेंस। तो होता क्या है एक्चुअली में जो स्ट्रक्चर है वो इस टाइप का होता है। देखो देखो सबके बॉन्ड लेंथ सेम होते हैं, क्यों होता है ऐसा, क्योंकि उसके पास कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होता है। देखो जो पर्पल कलर से बना रखा है वो तो फिक्स है कि इतना बॉन्ड तो रहेगा रहेगा, इसके अलावा जो ग्रीन कलर से बना रखा है उसमें क्या है, वो उसको एक पार्शियल बॉन्ड क्रिएट कर रहा है उसके साथ। अब जो पार्शियल बॉन्ड है देखो चार रेजोनेंस है, तो चार रेजोनेंस है तो सभी के साथ क्या हो रहा है, सभी के साथ वही सेम पार्शियल बॉन्ड जो है वो क्रिएट हो रहा है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि जो इनकी बॉन्ड लेंथ है, bond length remain same in all the cases, ठीक है। एम एन और ऑक्सीजन के जितने भी बॉन्ड बन रहे हैं उन चारों केसेस में जो बॉन्ड लेंथ है वो क्या रहती है, सेम रहती है, ठीक है। And the reason is resonance, the bond length remain same due to resonance. इसमें एक टॉपिक और आता है, जैसे कि जो बॉन्ड लेंथ है उस सब में सेम है, तो अगर मैं इसमें बॉन्ड ऑर्डर फाइंड करना चाहूँ तो we have to find the bond order. तो देखो इसका टोटल कितने रेजोनेंस बन रहे हैं, वन टू थ्री और फोर, टोटल चार रेजोनेंस बन रहे हैं। और बॉन्ड कितने हैं टोटल, देखो one two three four five six और एक सेवन, तो टोटल हमारे पास कितने बॉन्ड बन रहे हैं, सात बॉन्ड बन रहे हैं और ये चार रेजोनेंस बन रहे हैं। तो बॉन्ड ऑर्डर क्या हो जाएगा, सेवन बाई फोर, ठीक है। इसको डिवाइड कर लेंगे तो ये आ जाएगा वन पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। तो एम एन और ओ इसमें जो बॉन्ड बन रहा है वो कितना बॉन्ड है, उसका बॉन्ड ऑर्डर, उसका बॉन्ड ऑर्डर है one point seven five, means एक बॉन्ड से ज़्यादा बन रहा है और दो बॉन्ड से कम बन रहा है, तो बॉन्ड ऑर्डर is one point seven five, ठीक है। तो this is about the bond order. देखो अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया एम एन ओ फोर में। सबसे पहले पढ़ी हमने उसकी प्रिपरेशन, तो प्रिपरेशन पढ़ लिया हमने। प्रिपरेशन के दो तरीके होते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, pyrolusite को कन्वर्ट करते हैं हम के टू एम एन ओ फोर में। Pyrolusite getting converted to K two M N O four. फिर के टू एम एन ओ फोर एक बार हमारे पास बन गया तो के टू एम एन ओ फोर के बाद हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं, या तो हम केमिकल रिएक्शन कर लें या तो हम इलेक्ट्रोलाइटिक ऑक्सीडेशन कर लें। केमिकल रिएक्शन से हम क्या करते हैं, सी ओ टू से ट्रीट करते हैं और इलेक्ट्रोलाइटिक ऑक्सीडेशन में हम उसको ऑक्सीडाइज करते हैं इलेक्ट्रिसिटी से, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास क्या बन जाता है, KMnO4 बन जाता है, ठीक है, पर्पल कलर का। इसके अलावा फिर हमने देखा structure of KMnO4। तो structure of KMnO4 जो होता है टेट्राहेड्रल होता है, एंगल कितना होता है one zero nine degree twenty eight minute. Potassium permangnate is purple in colour and potassium manganate is green in colour. तो उनके कलर याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा जो कलर आता है पोटेशियम मैग्नेट का, पोटेशियम permangnate का, the colour of the potassium permangnate is due to ligand metal transfer. तो ये इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखना है। Ligand metal transfer, charge transfer की वजह से जो कलर है पोटेशियम permangnate का वो होता है। नेक्स्ट हमने देखा कि ऑक्सीडेशन नंबर जो है मैग्नीज के वो बहुत सारे हो सकते हैं, तो प्लस वन से लेकर और प्लस सेवन तक वो सारे ही ऑक्सीडेशन नंबर पॉसिबल हैं उसमें, ठीक है। और ये कंपाउंड होते हैं उसके जिसमें कि सारे ऑक्सीडेशन नंबर पॉसिबल होते हैं, ठीक है, प्लस वन से लेकर प्लस सेवन तक। नेक्स्ट देखा हमने रेजोनेंस इन KMnO4।
तो रेजोनेंस में टोटल हमारे पास चार रेजोनेंस बनते हैं और इस रेजोनेंस में जो बॉन्ड ऑर्डर आता है बॉन्ड ऑर्डर इज 1.75, ठीक है। तो इतनी बातें KMnO4 में हमें ध्यान रखनी है। सो नेक्स्ट हम देखेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन। यूट्यूब पे आपने बहुत बार ऐसा देखा होगा कि जब हम potassium permangnate को ग्लिसरीन के साथ रिएक्शन कराते हैं तो क्या होता है, ठीक है। तो वीडियो तो आपने देखी होगी वाली, मगर उसके पीछे जो केमिकल रिएक्शन है, केमिकल रिएक्शन कैसे होती है वो देखेंगे हम। तो the next topic is glycerol plus KMnO4। इनका अगर हम रिएक्शन कराते हैं तो फाइनली हमारे पास जो प्रोडक्ट होगा वो क्या होता है। देखो पहली बात तो इनका जो रिएक्शन होता है it is a exothermic reaction, ठीक है। इसीलिए यूट्यूब पे जो वीडियोस आपने देखी होंगी बहुत बार, तो उसमें क्या होता है, जैसे ही हम KMnO4 के ऊपर ग्लिसरीन डालते हैं वैसे क्या होता है, इट कैचेस फायर, ठीक है। तो वहाँ पर रिएक्शन क्या होती है देखो, तो हमारे पास KMnO4 होता है, KMnO4 को हम ट्रीट करते हैं C three H five O H C S three, this is glycerine and commonly it is called glycerol and this is potassium permangnate. तो इसको हम ट्रीट करते हैं, then finally it give rise to M N two O three plus C O two plus H two O plus K two C O three, ठीक है। बैलेंस कर लेंगे, यहाँ पर फोर्टीन, दिस इज़ फोर, यहाँ पर seven, this is seven, C O two is five, ठीक है, एंड वाटर इज़ सिक्सटीन, ठीक है। तो इस तरह से हमारे पास ये रिएक्शन होता है। तो जब भी हम potassium permangnate को ग्लिसरीन के साथ ट्रीट करते हैं then it result in the formation of M N two O three. तो ये वाला जो कंपाउंड है ये ध्यान रखना है कि एम एन टू ओ थ्री बनता है with the removal of the C O two gas. तो कौन सी गैस रिमूव होती है ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, सी ओ टू रिमूव होती है। इसके अलावा जो कंपाउंड बनता है मैंगनीज का that is M N two O three. तो मैंगनीज की जो ऑक्सीडेशन स्टेट है विद ग्लिसरीन कहाँ से कहाँ पर आ गई, तो मैंगनीज यहाँ पर होता है प्लस सेवन में, और प्लस सेवन से मैंगनीज कहाँ पर चला आया, प्लस थ्री में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। मैंगनीज प्लस सेवन से कहाँ पर आ रहा है, प्लस थ्री में आ रहा है। इसके अलावा जो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस सेवन से प्लस थ्री तो हो ही रही है, कंपाउंड जो बन रहा है प्लस थ्री वाला that is M N two O three. इसके अलावा जो गैस रिमूव हो रही है दैट इज सी ओ टू। तो ग्लिसरीन विद KMnO4, इसमें इतनी बातें ध्यान रखनी है हमें, ठीक है। तो एक बार मैं शॉर्ट में समराइज़ कर देता हूँ। Oxidation state प्लस सेवन से प्लस थ्री मीन्स कंपाउंड जो है वो MnO4 माइनस से कहाँ पहुँच गया, MnO2O3 में पहुँच गया। गैस जो रिमूव हुई वो CO2 हुई and the reaction is exothermic, it catches fire when the glycerine is added to KMnO4, ठीक है। तो this is about the glycerol with KMnO4, ठीक है। This is glycerine, ठीक है। So thanks for watching.